चार साथियों, मैं अमिता सिंग, जिला शिक्षा एवं प्रशिक्षिन संस्थान मतुरा में प्रवक्ता के बात पर कारे रथी, जैसा कि आप सब जानते हैं, जिला शिक्षा प्रशिक्षिन संस्थान मतुरा एक चार दिवसिय विविनार का आये जुन कर रहा है, जिसमें संस में दिये गए हैं, तो इन सभी संस्तुतियों से आपको परिचा मिल सकेगा, इसके अतरिक चिक्षक चिक्षक के च्वित्र में जो कुछ जानी मानी हस्तियां हैं, उनका जो इंडेफ्थ नॉलेज है, उनकी जो गहन प्रश्टी है, उससे भी आप लोग लाभान देत होंगे, पहले दिन हमारे बीच होंगे प्रोफेसर एनन पांडे, जो MGP रुहिल खान उनिवर्सिटी में काफी लंबे समय तक प्रोफेसर रहे हैं, कई बार हैड और दीन के पाद पर रहे चोके हैं, दिपार्टमेंट उप एजुकेशन में, ये टीचर एजुकेशन के च्वित्र म इनको काफी प्रैक्टिकल हॉलेज है, और ये राष्ट्रे शिक्षानीती की जो एक ओबर ओल रिव्यू है, वो हमें देंगे, उसका मुख के पॉइंट्स क्या हैं, उसके बारे में हमें बताएंगे, इसके बाद दूसरे दिन हमारे साथ होंगे प्रोफेसर यश्पाल सिं जिनका काम समता मुलक शिक्षा के रूप में इनका शूर्थकार है, और ये इसी संबन में हम लोगों को अपनी जो इनकी एक गहरी द्रश्टी है, जो एक समझ है, उसको हमारे साथ साज़ा करेंगे, तीसरे दिन हमारे साथ होंगे प्रोफेसर ज्यानदेव मनीत रिपाथी जो आर्यभट नॉलेज उनिवर्सिटी पतना में बिहार में कारे रत है, हैडन डीन है अपने एजुकेशन डिपार्टमेंट में, इनका कारे जो है वो खासतोर से भाषा के शुत्र में है, भाषा, करिकुलम, प्रेड़ागोजी इन सब पे इनका कारे है, परन्तु हम यहा और संस्कृति की जो संस्कृतियां के गए है, उसके संबन में क्या इनकी सोच है, मतलब क्या उसके प्लस और माइनस होंगे, उसके गहरी द्रश्टी यह हमको प्रतान करेंगे, चौथे दिन हमारे साथ होंगे, दॉक्टर गॉरव राव, जो एमजेपी रुहिलकान उनिव संस्कृति के संस्कृतियां हैं, उनको लागू किया जाए, तो आज से दस सार के बाद राश्ट्रे जो शिक्षा होगी, उसका चहरा मोरा कैसा होगा, उसके बारे में यह आपको एक जहलक देंगे, तो इन सब की जो अपने अपने अरिया की एक्सपर्टाइज हैं, इनकी नौलिज से आप परचेत हो सकेंगे, और जितनी भी संस्तुतियां स्कूली शिक्षा और टीचर एजुकेशन से रिलेटेट हैं, उन पर भी आप सबको एक मोटी-मोटी जानकारी प्राप्त हो सकेगी, तो मेरा आप सभी से अनुरोध है कि इस विविनार में समेलित होकर अ पर जाकर रिजिस्ट्रेशन फॉर्म भरें और टेलिग्राम ग्रूप को जॉइन करें, टेलिग्राम ग्रूप को जॉइन करना इसलिए आवश्यक है क्योंकि आगे आने वाले समय में जो फीडवेक फॉर्म का लिंक होगा या जो भी बतलाओ या डेली शेडियूल जो डाल है उसको जल्दी से जल्दे पूरा करें इस विबिनार में उपस्तित हो सहभागी बने और इसका अधिक स्याधिक लाब उटा सकें धन्यवाद